अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to HTaj Kreations, जहां हम सीखेंगे, सिखाएंगे और मज़े करेंगे। आज मैं आप सबको मार्केट में मिलने वाले प्रीमिक्स से स्पॉन्ज बनाना सिखाऊंगी। बहुत सारे लोगों को क्वेश्चन है कि प्रीमिक्स में क्या चीज़ ऐड करनी चाहिए और कितनी क्वांटिटी में ऐड करनी चाहिए। यही सारी चीज़ों के बारे में मैं आज आपको बताने वाली हूँ और एक ही स्टैंडर्ड रेसिपी बना बताऊँगी सभी मार्केट में मिलने वाले प्रीमिक्स के लिए, जो मैं खुद यूज़ करती हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्रीमिक्स से केक बनाने के लिए सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं, प्रीमिक्स, पानी और ऑयल। मैंने 180 ग्राम्स चॉकलेट प्रीमिक्स लिया है, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हो। और 90 ग्राम्स पानी लिया है और 18 ग्राम्स ऑयल लिया है। आज का जो स्पॉन्ज है उसे मैं कुकर में बेक करने वाली हूँ और हम गैस के ऊपर इसे बनाएंगे। मैं यहाँ पे इडली कुकर यूज़ कर रही हूँ स्पॉन्ज बेक करने के लिए। कुकर में मैंने एक लेयर सॉल्ट ऐड कर दी है और उसके ऊपर मैंने रखी हुई है किचन की स्टील रिंग और इसे हम सिम पे रखेंगे प्री हीट होने के लिए। यहाँ मैंने एक बॉल और एक सीवर लिया है जिसमें मैं चॉकलेट प्रीमिक्स को सीव करने वाली हूँ और चॉकलेट प्रीमिक्स को मैं कप्स के मेजरमेंट में भी मेजर करके दिखाऊंगी आपको। मैंने यहाँ पे वन कप का एक कप लिया है और हाफ कप का लिया है, तो हाफ कप के लिए टू टेबल स्पून फ्लावर जो है कम है। तो एग्जैक्ट एक कप्स के मेजरमेंट में मैं आपको बताऊं तो one and one third cup हो, हो जाएगा। और पानी जो है 95 एम एल है और ऑयल जो है 20 एम एल है। प्रीमिक्स को भी सीव करना मस्ट है, क्योंकि सीव करने से क्या होता है, जो भी लम्स रहते हैं वो सारे निकल जाते हैं और बैटर बनाने में आसानी होती है। आज का जो मैंने मेजरमेंट बताया आपको प्रीमिक्स का, इससे जो है हाफ के जी केक के लिए केक स्पॉन्ज रेडी हो जाएगा। अगर आपको वन के जी के लिए बनाना है तो आपको इसका डबल क्वांटिटी लेना पड़ेगा। अब मैं पानी में ही ऑयल को ऐड कर रही हूँ और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैं यहाँ पे एक और बॉल ले रही हूँ और इसमें हाफ ही प्रीमिक्स ऐड कर रही हूँ। हम इस बैटर को जो है बैचेस में बनाएंगे। अदरवाइज़ अगर आप एक साथ पूरा फ्लावर ऐड कर दोगे तो क्या हो जाएगा, लम्प्स बन जाएंगे और आपका बैटर अच्छे से नहीं बनेगा। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके मैं बैटर को सिलिकॉन स्पैचुला से मिक्स करते जा रही हूँ। आपको जब भी आप केक बनाते हैं तो उसके जो बैटर को है एकदम हल्के हाथ से मिक्स करना होता है।
हमें बैटर को जो है ओवर मिक्स नहीं करना है, सिर्फ हमें फ्लावर, पानी और ऑयल एक साथ कंबाइन होने तक ही मिक्स करना है। अगर आप ओवर मिक्स करोगे तो आपका जो केक है वो बिखर जाएगा, यानी कि उसके क्रम्स निकलने लगेंगे, प्रॉपर स्लाइसेस में आपका केक नहीं निकलेगा। आप कट एंड फोल्ड मेथड से भी इसको मिक्स कर सकते हो। आपका जो बैटर है ज़्यादा भी थिक नहीं होना चाहिए और ज़्यादा भी रनी नहीं होना चाहिए। ये देखिए हमारा बैटर इस तरीके से रेडी हो चुका है। मैं आज का जो केक है ये नॉर्मल अपने कुकर का जो स्टील का टिन होता है उसमें बेक करके दिखाने वाली हूँ। मैंने यहाँ पे कोई भी स्पेसिफिक केक टिन या एल्यूमिनियम टिन नहीं लिया है। इसको मैंने अच्छे से बटर पेपर से लाइन करके लिया है। मैं यहाँ पे टिन में बैटर पोर कर रही हूँ। जब भी आप बैटर पोर करते हो टिन में तो एक चीज़ का ध्यान रखना है, हमें सिर्फ सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक ही बैटर फिल करना होता है। आप देख सकते हो जो टिन के साइड में मैंने बटर पेपर की लाइनिंग लगाई है वो केक के केक टिन के बाहर निकल आई है। ऐसा मैंने जानबूझ के किया है क्योंकि ऐसा करने से क्या होता है, इनकेस आपका केक अगर ज़्यादा फुल भी जाता है तो बाहर नहीं निकलेगा। अगर आपके केक टिन की हाइट कम है तो ये ट्रिक आप यूज़ कर सकते हो। बैटर ऐड करने के बाद केक टिन को आपको तीन चार बार अच्छे से टैप करना है। इससे क्या होता है, अगर कोई एयर पॉकेट्स रह भी जाते हैं तो वो सारे निकल जाएंगे। केक टिन के साइड में बटर पेपर को चिपकाने के लिए मैंने केक के बैटर का ही यूज़ किया। आप देख सकते हो डॉट्स आपको नज़र आ रहे होंगे। अब इस टिन को मैं रख रही हूँ प्री हीटेड इडली कुकर में और इसे मैं थर्टी से फोर्टी मिनट्स के लिए सिम गैस पे बेक करूँगी। ऐसा नहीं है कि हर केक सेम टाइम में बेक हो जाता है, ये केक के टिन साइज़ पे डिपेंड करता है और बैटर की क्वांटिटी कितनी है उस पर डिपेंड करता है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा स्पॉन्ज बेक हो चुका है। आप स्क्रीवर या फिर फोक को केक में इंसर्ट करके चेक कर सकते हो। अगर वो क्लीन निकल आता है इसका मतलब ये है कि आपका केक कम्प्लीटली बेक हुआ है। केक टिन को आपको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रखना है। इमीडिएटली आपको केक को केक टिन से बाहर नहीं निकालना होता है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा केक रेडी हो चुका है। अब मैं इसे टिन से बाहर निकाल रही हूँ। ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप मेरे ग्रेविटी केक का वीडियो भी देख सकते हो। बटर पेपर भी कितना इजीली निकल आ रहा है, केक बिल्कुल भी स्टिक नहीं हुआ है बटर पेपर पे। इसके शाइन से पता चल रहा है कि ये केक कितना मॉइस्ट बना है और देखिए कितना जालीदार भी बना है और स्पॉन्जी भी बना है। ऊपर आई बटन को क्लिक करके आप मेरा ओरिगामी केक का वीडियो भी देख सकते हो। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिए। खाइए, खिलाइए और खुश रहिए।